तैयार। आज फिजिक्स में मचाते हैं।
The magnetic force on a charged particle is always perpendicular to its velocity. सही बात है, जो magnetic force होता है ये अपन पढ़ेंगे ट्वेल्थ में, ये हमेशा velocity के perpendicular होता है। जैसे यहाँ पे मान लो एक चार्ज particle है, देखो इसमें दिख भी रहा है, तो ये ग्रीन कलर से देखो फोर्स है, ये चार्ज particle है, ये मैग्नेटिक फील्ड है। डॉट का मतलब है बाहर की तरफ, डॉट का मतलब है मैग्नेटिक फील्ड बाहर की तरफ है। खैर इसमें इतना ध्यान नहीं देना, इंपॉर्टेंट ये है जब मैंने एक चार्ज particle को, है ना, चार्ज particle को जब मैंने मैग्नेटिक फील्ड में भेजा, मान लो प्रोटॉन है, ये क्या है, ये प्रोटॉन है, प्रोटॉन है ना, प्रोटॉन का चार्ज क्या होता है, प्लस ई। तो जब इसको फेंका तो देखो इसकी velocity, काले कलर से अपन velocity दिखा रहे हैं, ग्रीन कलर से फोर्स दिखा रहे हैं। तो ये इंपॉर्टेंट ये है कि इसकी velocity इधर है, जो magnetic force है वो हमेशा velocity के perpendicular रहता है, हमेशा रहेगा, हमेशा, ठीक है। इसके बारे में और डिटेल में अपन ट्वेल्थ में पढ़ेंगे, पर वो हमेशा रहता है। Can the magnetic force change the velocity of the particle, speed of the particle? बहुत अच्छा Question है। Can the magnetic force change the velocity of the particle? And the answer is yes. Can it change the speed of the particle? And the answer is no, it cannot. क्यों? चलो समझते ना। तो देखो यार, velocity चेंज करने के लिए what do you need? You need acceleration. Acceleration क्या होता है? Force by mass. तो यहां पे क्या होता है, magnetic force तुम्हारा सेंट्रीपिटल फोर्स की तरह बिहेव करता है। It is uniform circular motion. ये जो हो रहा है ना, ये यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन हो रहा है, ये जो ऐसे घूम रहा है ना, this is uniform circular motion. तो यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में अपन ने पढ़ा तो था भाई, एक्सेलरेशन होता है। ये कौन सा एक्सेलरेशन है? Centripetal acceleration. ये सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन दे रहा है। सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन डायरेक्शन चेंज करने में यूज होता है, तो इसका डायरेक्शन चेंज हो रहा है पर speed कांस्टेंट है। देखो velocity चेंज कर रही है क्योंकि डायरेक्शन चेंज हो रहा है, पर speed कांस्टेंट है। तो क्या velocity of the particle change करता है? हाँ, velocity में मतलब सिर्फ डायरेक्शन चेंज करता है, speed को चेंज नहीं कर सकता। क्यों नहीं कर सकता? क्योंकि perpendicular है। इसके दो, इसको कई तरीकों से एक्सप्लेन कर सकते हो। पहला एक्सप्लेनेशन नंबर वन, इसको कई तरीकों से एक्सप्लेन कर सकते हैं। एक्सप्लेनेशन वन कि भाई इट इज perpendicular, perpendicular है तो ये जो फोर्स है, जो magnetic force है, वो तुमको सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन दे रहा है। और अगर तुमने सर्कुलर मोशन में सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन का कॉन्सेप्ट पढ़ा है तो हमने साफ साफ पढ़ा है कि centripetal acceleration direction, direction change कर सकता है, speed नहीं। Speed टेंजेंशियल एक्सेलरेशन चेंज करता है, है ना, है ना। और जिन्होंने नहीं पढ़ा आज से याद रख लेना, सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन डायरेक्शन चेंज करता है, टेंजेंशियल एक्सेलरेशन speed चेंज करता है। यहाँ पे टेंजेंशियल एक्सेलरेशन नहीं है, magnetic force कभी टेंजेंशियल एक्सेलरेशन नहीं दे सकता, वो हमेशा सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन देता है, तो वो speed चेंज नहीं कर सकता। Method number two, work energy theorem से कर दो। देखो यार, तो इसका डिस्प्लेसमेंट तो हमेशा velocity के डायरेक्शन होता है, तो work done by magnetic force क्या होता है? याद रखना, work done by magnetic force होगा F B vector dot D S vector, और ये perpendicular है, सो इट इज जीरो। इंडीड एक कॉन्सेप्ट है, ये ग्रिफिथ में लिखा भी हुआ है, ग्रिफिथ सबसे अच्छी बुक है इलेक्ट्रोडायनामिक्स की ना। Work done by a magnetic force is always zero. ये physicsaholics पॉइंट है, इसको अपने नोट्स में लिख लेना जो भी बच्चे हैं। ऑलवेज मींस ऑलवेज, Magnetic force कभी भी कोई वर्क नहीं कर सकता। Work done by magnetic force is always zero. ये हम ट्वेल्थ में लिखेंगे भी, ये physics वाले पॉइंट, ऑलवेज जीरो। तुम कहोगे तो सर इससे क्या करें? अबे work done by magnetic force, इस पे कितने फोर्स लग रहे हैं? इस पे सिर्फ एक ही तो फोर्स लग रहा है। Work done by all the force क्या है? सिर्फ magnetic force लग रहा है। और work done by all the force क्या होता है? Change in kinetic energy. अगर work done by magnetic force zero है तो change in kinetic energy zero हो गई ना भाई। अगर काइनेटिक एनर्जी चेंज नहीं हो रही, काइनेटिक एनर्जी होती है half M V square, kinetic energy change नहीं हो रही, मास तो कांस्टेंट है ही, तो speed भी चेंज ही नहीं हो रही। हो गया प्रूफ, अनदर प्रूफ। ये अपन ट्वेल्थ में भी करते, देख लो भाई, देख लो। तो दो तरीके से प्रूव कर दिया, वर्क, वर्क एनर्जी से भी कर दिया और, अ, एक्सेलरेशन के, सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन के कॉन्सेप्ट से भी प्रूव कर दिया। तो एक एक क्वेश्चन कितना इंटरेस्टिंग है और कितने ज्यादा कॉन्सेप्ट्स रिवाइज करा रहे हैं हमारे।